आज की इस video में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि kishmish khane ka sahi tarika क्या है, किस तरीके से आप kishmish का सेवन करेंगे जिससे कि आपको प्रॉपर हंड्रेड परसेंट फायदा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए, kishmish का सेवन करने का टोटल तीन तरीके हैं। अगर आप इन तीन तरीकों से kishmish का सेवन करेंगे तो आपके शरीर में जो भी तकलीफ हो रही है, जैसे कि अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो kishmish का सेवन करने का तरीका अलग है। अगर आपको हड्डियों से रिलेटेड कहीं ना कहीं दिक्कत है तो kishmish का सेवन करने का तरीका अलग है। जो भी तरीका मैं आपको बताऊंगा आपके बॉडी में हो रही तकलीफ के अकॉर्डिंग बताने वाला हूं, जिससे कि आपको कई यहाँ पर बड़े फायदे देखने को मिल सकते हैं। तो आज की इस video को पूरा देखना, तभी आपको ये सारी बातें अच्छी तरीके से समझ में आएंगी। तो आइए बिना तरीके फटाफट जानते हैं kishmish khane ka sahi tarika क्या है। तो यहाँ पर जो सबसे पहला तरीका है कि kishmish का सेवन आपको दूध के साथ करना है। दूध के साथ kishmish का सेवन उन्हीं लोगों को करना है जिनको शरीर में काफ़ी ज़्यादा कमजोरी रहती है या फिर आपको कब्ज़ की शिकायत रहती है, आपका पेट ठीक तरीके से अगर साफ नहीं हो पाता, सुबह आपको काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होती है, तो इस तरीके से सेवन करने से काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और इसके अलावा अगर आपको काफ़ी ज़्यादा चिड़चिड़ापन रहता है तो यहाँ पर उस केस में भी आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो आखिर आपको kishmish का सेवन दूध के साथ करना कैसे है? यहाँ पर अगर मैं सही टाइम की बात करूं तो आपको रात में सोने से थोड़ी देर पहले ही आपको kishmish का सेवन दूध के साथ करना है। तो उसके लिए सबसे पहले आप एक गिलास दूध को गर्म कर लें और साथ में आपको सात से आठ kishmish जो है उसके साथ में आपको सेवन करके सो जाना है। अगर आप इस तरीके से करेंगे तो आपका पेट भी साफ होगा, मूड भी ठीक रहेगा और शरीर की जो कमजोरी है वो भी धीरे धीरे दूर होना स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर जो दूसरा तरीका है कि kishmish का सेवन आपको शहद के साथ करना है और शहद के साथ भी उन्हीं लोगों को करना है जिनको हड्डियों से रिलेटेड कहीं ना कहीं दिक्कत रहती है। अगर आपको गाउट अर्थराइटिस से रिलेटेड कोई बीमारी है या फिर आपको चलने फिरने में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ होती है, हड्डियों में दर्द होता है, तो इस केस में अगर आप kishmish का सेवन शहद के साथ करेंगे तो यहाँ पर हड्डियों में नमी प्रोवाइड करता है, जिससे कि काफ़ी अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आपको सेवन किस तरीके से करना है, तो देखिए इसका सेवन करने का कोई फिक्स टाइम नहीं है, आपको जब समय मिले आप तब इसका सेवन कर सकते हैं। और सिंपली आपको आधा चम्मच शहद लेना है और उसमें आपको तकरीबन छः से सात kishmish डाल करके अच्छे तरीके से मिक्स करके आप सेवन करके अच्छे से चबा करके सेवन करेंगे तो इस केस में ज़्यादा अच्छे रिजल्ट जो है यहाँ पर देखने को मिलेंगे। यहाँ पर जो तीसरा तरीका है कि kishmish को आपको पानी में भिगो करके सेवन करना है और इस तरीके से उन्हीं लोगों को सेवन करना है अगर आप पूरी तरीके से हेल्दी और फिट हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप कई बड़ी बड़ी बीमारियों से बचे रहें, आप पूरी तरीके से अपने बॉडी को हेल्दी और फिट रखना चाहते हैं, तो इस तरीके से अगर आप सेवन करेंगे तो कई सारे फायदे देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर मैंने पिछली वीडियोस में kishmish के पानी के फायदों के बारे में बताया था। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से सेवन कैसे करना है, सबसे पहले आपको kishmish को अच्छी तरीके से धो लेना है। धोने के बाद आपको एक गिलास पानी में kishmish को पूरी रात भर के लिए पानी में भिगोने के लिए रख दें और सुबह सुबह आप देखेंगे कि kishmish जो है वो फूल भी जाएगा, काफ़ी ज़्यादा लचीला सा हो जाता है। और उस तरीके से आपको kishmish को अलग कर लेना है, पानी को अलग कर देना है। सबसे पहले आपको kishmish को अच्छी तरीके से चबा चबा करके सेवन करना है और जो kishmish का पानी है उसको भी आपको साथ में पी लेना है। अगर आप इस तरीके से करेंगे तो बहुत सारे फायदे देखने को मिलेंगे। अगर आप फायदे जानना चाहते हैं तो आगे इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूँ जो kishmish से रिलेटेड आपको पता होनी चाहिए। जैसे कि kishmish की जो तासीर है वो गर्म होती है या फिर ठंडी होती है, कई लोगों के मन में डाउट होता है। तो देखिए जो kishmish की तासीर है वो गर्म होती है, लेकिन जब kishmish को पानी में भिगो करके सेवन करते हैं तो वो एक नॉर्मल टेम्परेचर पर जाता है, सामान्य हो जाती है, जिससे कि आपको कोई भी शरीर में कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा।
एक और जो लोगों के मन में काफ़ी ज़्यादा डाउट रहता है कि एक दिन में आखिर कितने kishmish का सेवन करना चाहिए, क्योंकि कई लोग क्या करते हैं सुबह भी kishmish का सेवन कर लेते हैं, शाम को भी कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए kishmish का सेवन आपको ज़रूरत से ज़्यादा नहीं करना चाहिए, नहीं तो फिर कहीं ना कहीं आपको दिक्कत देखने को शरीर में मिल सकती है। तो जो लिमिट है ना, आपको एक दिन में 10 से ज़्यादा kishmish का सेवन नहीं करना चाहिए। नॉर्मल आप 7, 8, 9 अपने बॉडी के हिसाब से आप देख ले किस तरीके से आप सेवन करेंगे। ज़्यादा करेंगे तो फिर कहीं ना कहीं आपके शरीर में तकलीफ जो है वो दिखना स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर अगर मैं फ़ायदों की बात करूँ, जो मैंने आपको बताया कि kishmish को अगर आप पानी में भिगो करके सेवन करेंगे तो कई बड़े फायदे देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आपको video शो हो रही है, आप उस video पे क्लिक करके kishmish के फायदों के बारे में जान सकते हैं कि kishmish का पानी आखिर कितना फ़ायदा कर सकता है, kishmish कितना फ़ायदा करेगा। अलग अलग यहाँ पर मैंने वीडियोज़ बना रखी है, तो आप इस video को जरूर देखिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये video होने वाली है। फिलहाल के लिए आज की इस video में इतना है। अगर आपको video पसंद आई है तो इस video को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद।